कार्मिक प्रबंधन के इस दूसरे भाग ने आप सभी का स्वागर। मैं मॉनिका रिवेदी, Department of Home Science, सुत्राखंडोपा लिनिवर्सटे। Students, पिछले भाग में आपने कार्मिक प्रबंधन के बारे में पढ़ा, आपने कार्मिक प्रबंधन के कार्यों को समझा, आपने यह भी पढ़ा कि कार्मिक प्रबंधन के आवश्रक्ता क्यों होती है, इसकी क्या क्या विकास और नीथियां क्या क्या है इस पे और कौन-कौन से नाम से ही आपको पता लग रहा है, जाहिर हो रहा है कि भर्ती प्रक्रिया अर्थाद नियूकता जो है वो वरकर्स की नियुकतियाUND करता है। अगर आप ठानम्य करने जा रहे हैं as the owner of any thankyou तो आपको किन-किन बात होगा ध्यान रखना चाहिए या क्या-क्या pre-preparection आपने कर ली हैं इसको जरा सा देख लेते हैं सबसे पहले कि आपको अगर कहीं भर्टी करनी है किसी व्यक्ति को किसी organization में रखना है तो उसका कार्द क्या होगा अटाथ आप किस कार्द के लिए किसी व्यक्ति को अपनी organization में रखना चाहते हैं इसके अलावा जो भी आप job दे रहे हैं उसमें कार्मियों को सूची बद्र करें पहले आप इस सूची बनाएं कि आपको किस कार्मिय के लिए व्यक्ति चाहिए उसके बाद उसके लिए आप कौन-कौन से कौशल या कौन-कौन से आपके रिक्वार्मेंट्स हैं कि उस व्यक्ति में उसमें कौन-कौन से skills होने चाहिए तो इस प्रकार से एक सूची बनाएंगे उसके बाद जब आप उसके according व्यक्ति को महाँ पर नियुक्त करेंगे तो आपको उप्युक्त कर्मचारी प्राप्त होगे एक प्रभावी भरती के लिए सबसे ज़्यादा आवशक है कि नौकरी की या उस नियुक्ति की आवशकता और उदेश आपको भी स्पष्ट होना चाहिए और जिसकी आप नियुक्ति कर रहे हैं उसे भी स्पष्ट होना चाहिए आवेदक की आयू, योग्यता, अनुभाव, कौशल, उदेश, स्वास्टेस्तिरी और प्रश्ट भूमी इसके बारे में सारी जानकारी आपको एक टाइम उफ इंटर्वियू और इंटरेक्शन होनी चाहिए उस समय आप से सारी बातें पूछेंगे इसके अलावा आप अपनी ओर्गिनाइजेशन की एक थार्तवादी लेकिन अनुभूल छवी को इसके सामने प्रस्तुत करेंगे क्योंकि अगर कोई व्यक्ती किसी ओर्गिनाइजेशन को जोईन करता है कोहीं के आप किसी व्यक्ती की नियुक्ती होती है तो वो भी चाहता है कि वो एक अच्छी ओर्गिनाइजेशन को जोईन करें आप ये स्वयन के एंग्जेंपल में भी देख सकते हैं कि आप हर जगर आप किसी पी जगे जाके जॉब नहीं करना चाहेंगे आप चाहेंगे यह अच्छी छवी बनीवी है उस इस्थान की उस organization की उस प्रतिस्थान की उस संस्था की जहां पे आप काम करने जा रहे हैं यह उस संस्था की जिम्यदारी है कि वह एक अपना अच्छी छवी जितने भी आपके participants हैं जितने भी आपके इंटर्व्यूई आए हुए हैं उनके सामने वो प्रस्तुत करें अब यह तो एक common बात थी कि कि किसी भी संस्था में नियुक्ती होगी अब हम खादे क्योंकि हम एक खादे सेवा के बारे में पढ़ रहे हैं खादे सेवा एकाईयों का अधियन कर रहे हैं तो हम खादे सेवा प्रतिस्थानों में कार्मिकों की नियुक्ती कि किस प्रकार की जाननी चाहिए उसका इसमें क्या अंतर है एक normal प्रतिस्थान में एक तो इसके लिए क्या कार होता है? जी हाँ, बरतन धुना, बरतन धुने का कार, टेबल साफ करने का कार, इस प्रकार से कुछ कार ऐसे जिसमें बहुत ज़्यादा खाफ स्किल्स की आफशिक्ता नहीं होती है, लेकिन कुछ कार ऐसे भी होते हैं, जो स्किल्ट परसन ही कर सकता है इनमें आपको खुद भी इसकार से आप खुद भी देना चाहा रहे होंगे क्या कारे होते हैं जैसे एक कुप का कारे एक कुप ही कर सकता है जिसमें सबजी काटना, छीरना या जो भी एक्कुपमेंट्स वहाँ पे लगे में उनका प्रेयोग करना, इन सब के लिए आपको एक स्किल परसन चाहिए जो वह कारे अच्छे से करना जानता हो अन्य था, एक तो कारे में डिले होगा और वह उतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं हो पाएगा यदि व्यक्ति कुशल ना हो इसके अलावा, खानपान शेत्र के कर्मचारियों की न्यूक्ति में एक तो जॉब के रिक्वामेंट्स पूरी होने चाहिए उसके साथ साथ, उस व्यक्ति का व्यक्तित्तु बिंदू अर्था उसका व्यक्तित्तु कैसा है क्योंकि यह एक ऐसी संस्ता है जहां पर आप कस्टमर से डारेक्ट अटास्ट होते हैं डारेक्ट फेस्ट आपका आपसमें कॉंटैक्ट होता है तो आप बहुत अच्छे बोलचाल में होने चाहिए आपका जो बात करने का तरीक है बहुत अच्छा होना चाहिए आपकी अपने बातों को रखने की बतानी की शमता अच्छी होने चाहिए इससे आप भी कस्टमर को अच्छे से समझ पाते हैं और कस्टमर भी आपकी बात से सहमत होता है यदि आप अच्छे से प्रस्तूत करते हैं स्वयम को अग बात करते हैं भरती के स्रोत की अर्थात कहां कहां से आपको पता चलता है कि कहीं पे कोई नई वेकिंसी आई है तो जैसे एक अंतरिक शुर्त है अर्थात अगर आपको कोई व्यक्ति किसी जम्तमीन सापके परिभार को कोई व्यक्ति है आपका दोस्त है आपका जानने वाला है वो व्यक्ति कीसी organization में कारे कर रहा है और वहाँ पे कोई निकलती है तो आपको इस तरीके से पता लग सकता है दूसरा है media, print media, like आप newspaper पर सकते हैं, tv, radio, notice boards और इस प्रकार से आपको telephone है, internet है, आजकल तो different sites हैं जो आपकी employment sites हैं इन में से पी आपको women जो निकलती हैं उनके बारे में पता लग ज जाता है, इसके अलावा college और संस्थान, जैसे अगर हम catering की बात कर रहे हैं, अठाथ हम food industries की बात कर रहे हैं, तो जितने भी hotel management या food industries, related colleges होगे हैं, इनके notice boards पे भी लग जाती vacancies, तो यहां से भी आपको vacancies का पता लग सकता है, इसके अलावा रोज्याद भी निमें होते है अठाथ different employment exchanges जितने भी हैं, वहां पे भी इनकी information आपको मिल सकती है, अब बात करते हैं, भर्ती की different नीतियां, नीतियों से मतलब है कि वो दिशानिर देश जो जो चैन प्रक्रिया को मानकी करत करने में साहिक होते हैं, ताक एक standard maintain कराते हैं, तो इसमें कुछ policies होती हैं, जिन होती हैं, तो इसमें दिखा होता है, यह qualification होनी चाहिए, कुछ अधिमानी अरताएं होती हैं, कुछ इसके अलावा कुछ होती हैं, कि आपको जिन चीजों का weightage दिया जाता है, यह दि आपने ऐसा किया हो है, तो आपको preference दी जाएगी, तो इस प्रकार से भी यह सब भी उसमे चाहिए इन चीजों में, कि किस प्रकार से उस व्यक्तिका आपने चाहिन किया है, स्टाफ चाहिन किस प्रकार से होता है, इनकी मापदंड क्या है, और मूल कादम इसमें क्या-क्या होते हैं, देख लेते हैं, आयू योगेता अनुभव, यह तो आपने किसी भी वेकंसी में देखाऊगा, यह तो मस्ट होते हैं, यह तो बहुती प्राइमरी रिक्वार्मेंट है, नौकरी के आवश्यक्ता के साथ, उमीदवारों के संगत्ता, सामाजिक कौशल, पारिवारिक, आशावादी, प्रिष्टभूमी, स्वास्तिक इस्तिति, उसके इंट्रेस्ट, हॉब अब हम बात करते हैं प्रेरण की, प्रेरण जैसे कभी कोई भी व्यक्ति, किसी नई और्गनाईजेशन में जाता है, तो वो किस प्रकार से स्वयम को वहाँ पेश करता है, या किस प्रकार से दूसरों के सामने अपने को डिफाइंग करता है, यह सब प्रेरण या अभी वि नियास के रुप में जाना जाता है और किस प्रकार से वभ्यक्ती उस प्रतिस्ठान में एक इंट्रोड्यूस कराया जाता है या कैसे उस प्रतिस्ठान के बारे में पता चलता है प्रतिस्ठान में आने के बाद देखे प्रतिस्ठान में आने तक की प्रक्रिया चेन प्रक्रिया है लेकिन प्रतिस्ठान में आने के बाद उसे किस प्रकार से लोगों के बीच में रहना है किस प्रकार से जान पहचान करनी है, मेल जोल बढ़ाना है, अच्छी healthy relationship जो है वो बनानी है, यह सर उस व्यक्ति पे depend करता है और जितने अच्छे से वह उस माहौल में समायोजित हो जाएगा सुर्यम को और उसके लिए वहाँ पे कारे करना उतना ही आसान हो जाएगा इस प्रकार से प्रेरन करमचारियों को उनके माहौल और नौकरी के लिए निर्देशित समायोजन है, अरताब कोई भी व्यक्ति किसी संस्था में आया है, तो वह उस माहौल में किस प्रकार से काम करेगा, संस्था को निर्देशित भी करेगा, उसे क्या क्या करना है, या संस् इस संस्था के बारे में पुरा जानना चाहिए, खब वो संस्था शुरू की गई, क्या क्या उसकी महत्वपूर घटनाए है उस संस्था की, कौन-कौन लोग उसे जुड़े थे, जो बड़े-बड़े लोग थे, जोनों ने बहुत कांग किया संस्था के लिए, इसके अलाव इन भाग, उनके विभाववों के बारे में अथात कौन-कौन से दिपार्टमेंट से अंदर, कौन-कौन-कौन से दिपार्टमेंट पर काम होता है, उनके अचोडी कौन-कौन है, किते इंप्लॉयर है, इस प्रतार की information सारी आपको collect करने की, मतलब की आने वाले व्यक्ती को जो भी वो आ रहा है कार्मिक उसको पता होना चाहिए स्टाफ लाब क्या-क्या है अत्ताफ कौन-कौन सी फेसिलिटीज दी गई है किस सकक्ष है, कैंटीन है, आराम किरने के लिए कोई रूम है और इसके अलावा सुरक्षा की बहाँ, जो सुरक्षा है वो किस प्रकार की है, कि अगर कोई व्यक्ति है, at the time of operation means working hours में किसी व्यक्ति हो, कोई problem होती है, health related तो किस प्रकार से company deal करती है, या पर वो संस्था deal करती है इस प्रकार से, इनके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए ये प्रेरण दो प्रकार का हो सकता है, आपचारिक और अनपचारिक जैसे आप देखिए, आप किसी छोटे से किसी रेस्टर में जाएं, किसी छोटे सी संस्था में जाएंगे तो आपको आपने आज, जैसे आपने अगर वहां पर करना शुरू कर दिया है तो आप धीरे-धीरे खुद ही वहां के लोगों को जानने लगेंगे, जो कि बहुत-बड़ा स्टाफ नहीं हुआ, छोटी से संस्थाद है, कम लोग होंगे, और उनको आप कारे करने के सांसान जानते भी जाएंगे, और अपने कारे के कारे को भी करते जाएंगे, तो यहां कोई भी अपचारिक टाप का आपका इंट्रड़क्शन नहीं होता है, तो यह अपचारिक इंट्रड़क्शन है, अपचारिक इंट्रड़क्शन में क्या होता है, आप जैसे इंटर करते हैं, आपको इंट्रड्यूस कराया जाता है, यह बड़ी संस्थाओं में फॉल होता लेकिन अगर मीडियम उसमें है तो आपको सारे डिपार्टमेंट से भी इंट्रोड्यूस कराया जाएगा इस डिपेंज कि आप कहां पे किस पद पे जॉइन करें तो इस प्रकार से प्रेडर्ण दो प्रकार का हो सकता है अब आके बढ़ते हैं कर्मचारी सुविधाएं और लाप के बारे में पढ़ते हैं स्टाफ वेलफेर प्रोविजिन्स अर्थाद स्टाफ कल्यान प्रावधान कर्मचारियों को मिलने वाली सुविधाएं या उनको क्या उनके welfare के लिए जो जो भी कार किये जाते हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो पहले देखने की जरुरत यह है कि कहां कहां पे इन लाभों की जरुरत है एक तो आपके workplace पे एक आपके workplace के बाद workplace पे जैसे एक अच्छा environment देना अच्छा environment मतलब बहुत गरम ना हो ठीक ठाक वहां पे अच्छा समाहॉल हो सोर गुलना होता हो और अच्छा healthy वातावरन हो स्वच्छ वातावरन हो सौचाले की सुविधाएं हो वहां पे कारिस्थल पे आपके और जो भी आपके chair tables जो भी आपको उन्होंने अगर computer दिया है वह अच्छा हो पुरानी उसका ना होना ही technology का हो तो इस प्रकार से ये सुविधाएं कारिस्थल पे आवश्यक होती हैं इसके अलावा कैंटीन की सुविधा जैसे जिस किसी प्रतिस्थान में करमचार्यों की संख्या 500 से अधिक हो आपे कैंटीन सुविधा प्रदान करना अवश्यक है स्वास्ते सुविधाएं में जैसे कोई स्वास्ते बीमा है रेगुलर चकप्स हैं या फिर मैंस जैस्थाब अभी पहले कि अगर आपको वाकिंग आज के बीच में कोई प्रॉब्लम होती है तो उस समय के उप्चार के लिए क्या सुविधाएं तो इस प्रेकार से स्वास्त सुविधाओं में आता है जो अगला पक्ष है वह है मजदूरी अर्थात आपका वेच अर्थात आपकी सैलरी जिस भी आप रूफ में कहलें कि वो टाइम से आनी चाहिए जो आपको फिक्स की गई है वो सैलरी आपको मिलनी चाहिए और इसके अलावा अगर कोई अन्य सुविधाएं हैं कोई अन्य कल् कर्मचारियों को फाइदा हो सकता है तो वो भी मिलनी चाहिए आवास व्यवस्ता कुछ कुछ जो और्गनाजेशन इस अस्ता हैं वो अपने कर्मचारियों को आवास क्वाटर्स भी देते हैं रहने के लिए जो सबसिडी वाले किराय के घर कहे जाते हैं और इस प्रकार से इन other than salary, जो उनको salary fixed है, इसके अलावा भी अगर company या कोई संस्ता उनको कोई मदद करती है, जैसे कि कुछ U&B मा, pension ये credit सुविधा, इसके द्वारा वो अपनी family की मदद कर सकते हैं और जिससे कि उनमें पारिबारिक सुरक्षे की भावना भी विक्सित होती है, इसके अलावा गै प्रोट साहिब करने के लिए पैसा तो एक महत्रपून फ्रेरग है ही, लेकिन अगर इस कैतरिक भी उनकी शारेरी के सामाजी का अवश्यक्ताओं को ध्यान में रखते हुए कुछ अन्य प्रोट साहन भी उनके विले किये जा सके हैं, तो अध्यन लापताएक होते हैं, अब अब बात करते हैं, ट्रेनिंग और जेलॉप्मेंट प्रेसिक्शन हैं विकास की, प्रेसिक्शन का उप्देश, प्रबंदक के लिए महत्रपून है कि प्रेसिक्शन से पहले वह उसकी अवश्यक्ता को जाने, प्रेसिक्शन के निमने चरण कहे जा सकते हैं, पहले चरण मे मुल्यांकन द्वारा अवश्यक्ताओं के लिधारन और मुल्यांकन के माध्यम से कर्मचारियों की अक्षमता या प्रदर्शन में कमी की जानकारी प्राप्त की जाती है मुल्यांका लुआरा हमें जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि क्या किसी व्यक्ति को ट्रेनिंग के आवशक्ता है क्या किसी व्यक्ति के कारी करनी की श्रमता में कोई कमी आई है यदि आई है तो उस कमी को किस प्रकार की ट्रेनिंग को देख कर दूर किया जा सकता है द्वितिय चरण में उन शेत्रों की पहचान की जाती है यहाँ पर यह प्रसेक्शन की आवश्यक्ता होती है और उन्हें प्राथमिक्ता के क्रम में लगाया जाता है अगर बहुत सारे व्यक्तिय ऐसे हैं या बहुत सारे कमचारी ऐसे हैं जिने प्रसेक्शन की आवश्यक्ता तो priorities set की जाती है कि कि इने ज़ादा होशकता है कि इनको थोड़ टाइम दे के प्रसिक्षन दिया जा सकता है ताकि सभी लोग एक सान ट्रेनिंग पर जाये और कुछ व्यक्ति ट्रेनिंग पर जाये तो कुछ व्यक्ति काम करने संस्ता में इस प्रकार से इसका भी management किया जाता है त्रितिये चरण प्रसिक्षन के लिए कारिक्रमों की योजना बनाई जाती है और एक समय सान इसके लिए विर्धात की जाती है कि किस दिन किसी का प्रसिक्षन होगा क्या टाइनिंग रहेगी क्या उसके बीच में breaks क्या मिलेंगे लिए इस पर एक agenda त्यान किया जगता है प्रसिक्षन कारिक्रम कराये जाते हैं जैसे हमने भी चर्चा करी क्यों कराये जाते हैं और उनके क्या लाव हैं कि अगर किसी कर्मचारी को प्रसिक्षन के लिए भीज़ा चाता है तो इसे कंपनी और कर्मचारी को क्या लाव होते हैं देखें एक व्यक्ति में आत्म विश कर सकता है और यह कब आएगा जब या तो उसे वह पहले से आता हूँ या फिर से ट्रेनिंग के मार्थ हम से कौशल प्रदान किया जाए तो इस प्रकार से यह प्रसिक्शन द्वारत रिखती कि आत्मे विश्वास में व्रद्धी कि जाती है और अविस है प्रोडक्टिवीट बढ़ती है तो संस्था को भी लाब होता है जैसा सेकंड बात कर सकते हैं ग्यान कोशल जिसे मैंने पहले ही बता दिया कोशल अर्थाथ आपकी स्किल्स को डिबलग किया जाता है आपके जो कमिया है उनको दूर करके आपको और ज़्यादा एफिशियन बनाया जाता है तो अगर प्रसिक्षन जो ट्रेनिंग है इसके मादियन से जो कुछ चेंज़ आ रहे है था टिकनोलोजी में चेंज़ है या कोई परिवर्तन है वाताबरान के कोई परिवर्तन यहीं हो सकते हैं कि टिकनोलोजी में और डिफरेंट इंफॉमिशन अगर कोई चेंज़ इन में आ और प्रसिक्षन और विकास बहुत ही गहरे संबंदित हैं क्योंकि प्रसिक्षन ही वसाधन है जिसे कि जी व्यक्ति का विकास किया जाता है और उसमें बहुत सारे परिवर्तन आते हैं उसका अपना व्यभाद चेंज होता है मूल्यों में परिवर्तन आता है और बहुत सारे उसने positive changes field किये जा सकते हैं इनको आप विकास कहते हैं विकास की प्रक्रिया के 5 चरण होते हैं इसका पहला चरण है किसी प्रतिस्ठान में किसी शेतर में विकास की अवशकता महसूस करना अर्थाथ किसी व्यक्ति में या किसी particular department में विकास की आवशक्ता को महसूस करना दूसरा जिस शेत्र में विकास की आवशक्ता महसूस की है उसमें सुधार करना है या डिसाइट करना तीसरा लक्षन इर्धारित करके एक योजना तैयार करना और चौथा योजना से जो भी आपने योजना बनाई है उसमें कर्मचारियों की भूमिका, संचोदि, संदशनाय, प्रस्रिक्षन आदी को विक्सित करना और क्योंकि भूचन सेवा के भीतर जब भूमिकाओं को संचोदि और आवंटन किया जाता है तो कर्मचारियों की जो वहभार में है एक परिवर्थन आप और एक समझ को विक्सित होते विए देख सकते हैं और अिनतनी विकास के हर चरण को लगातार उस सीमा तक मुल्यांकित करना जिससे कि तब तक मुल्यांकन उसका करते हैं जब तक कि आपको पर्टिकुलर व्यक्ति में और उस शेत्र में परिवर्तन महसूस ना हो विकास के कुछ सिधान्त हैं जैसे अगर खादी सिव अब तो इस ठानों में बात करें तो इसके सिधान्त हैं आवशकता स्थान छोटा समू, एकता, संदचना और कारे संबंद, सीखना, स्पिप्रतिक्रिया, परिवर्तन की योजना, निर्दत्यु सैली, प्रेना, पसंद, भागी दारी, जिम्मेदारी ये साथ विकास के सिधान्त हैं जिन पर की किसी भी शेत्रय, किसी भी व्यक्ति का विकास निर्भर क लौटा समू, आप में जिम्मेर्त frames समुन जिर्वर्ण, सीब्स, भागी विकास, जिम्मेदाएं खरेस्टिया ओार्सका साथ, बिम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्!